दोस्तों अगर आपने गुली बुली और जेसन होरत स्टोरी का पार्ट वर्ण तो अभी तक नहीं देखा तो आप पहले उसे देख लें वरना वीडियो आपको पूरी तरह समझ में नहीं आएगी पिछले वीडियो हमने देखा कि गुली बुली ट्रैकन को देखके भागने लगते हैं मगर शौन इसके हमले में आ जाता है गुली बुली मदद के लिए जाही रहे होते हैं तभी से रॉड और बाबा मिलते हैं और ये दोनों इनके साथ में इसी जगह पे आ जाते हैं मगर जब ये लोग यहां आते हैं तो इन्हें शौन जेसन या ड्रागन में से कोल भी नहीं दिखता है ये लोग दो दिशाओं में शौन को ढूनने चले जाते हैं और इधर ये लोग शौन को ड्रागन की गुफा के पास तक ले आते हैं और जेसन यहां से चला जाता है ड्रागन को यह दो सो जाता है तभी गुफा से कोई बाहर आता है और शौन को गुफा में ले जाने लगता है मगर तभी शौन को होश आ गया और ये इससे जान पचा के भागने लगा और इस इंसान के गिरते शौन इसको मारने लगा मगर तभी ड्रैगन की नूई खुल गई और इसने शौन को देख लिया चलिए, अब आगे की स्टोरी देखते हैं बुल्ली और रॉड यहां तक आ चुके हैं और इन लोगों ने ड्रैगन को शौन की तरफ ही बढ़ता हुआ देख लिया बुल्ली कहता है कि रॉड वो ड्रैगन वही है जिसने हम पे हमला किया था हमें कुछ करना होगा इससे पहले शौन को मार दे रॉड कहता है कि जल्दी इस रॉकेट से नीचे कूदो रॉकेट सीधा हाके ड्रैगन को लग जया शौन के शौन भी इसकी तरफ ही देखने लगा शौन ड्रैगन को मरा हुआ देखके बहुत खुश है मगर साथ ही साथ ये बहुत हैरान भी है ये कहता है कि कौन है जिसने मेरी जान बचाई सामने आओ अभी ये दोनों को धराम से जमीन पे आगिरे शौन में देखके खुशिक मारे इनके पास आने लगा ये कहता है कि क्या हुआ तुम्हें आफिर कहां से मार खा के आ रहे हो मगर ये इनसान अब जग चुका है और इस आपके लेके इन्हें ही मारने आ रहा है अब बाल बाल बज गए राट कहता है कि बहुत बढ़िया बुली अब जल्दी हमें इधर से निकलना चाहिए मगर यहां कोई है जो इन्हें देख रहा है जेसन इन दोनों को मरा देखके इनसे बदला लेना चाहता है इधर इन लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि यह पत्थरों के पार कैसे जाएं राट कहता है कि लगता है रॉकेट बरबाद करके हमने गड़बड कर दी है हमें इधर कोई रसी डूननी पड़ेगी अब जेसन चिपते हुए इनके पास ही आ रहा है इन्हों अब यहां से रसी डूनने के लिए जा रहे है बुल्ली कहता है कि मैं गुफा में देखता हूँ और अब यह गुफा में जा रहा है और यह दोनों भी अभी अलग-अलग है जेसन तो इन्हें एक एक करके मार देगा जेसन ने पीछे से शौन को चाकू मार दिया रोग जेसन को देखके कहता है कि जेसन तुम यहां कब से छिपे हो और भला तुम छिप के हमला क्यों कर रहे हो दम है तो सामने सामने मुझसे मुकाबला करो अब तो इन दोनों की लड़ाई होने वाली है रोग ने तो यहां बर्ष का मॉंस्टर बुला लिया बला इसने यह सब कब सीखा मॉंस्टर ने जेसन को दाब दिया है और लगता है जेसन मारा गया अरे यह तो अभी भी जिन्दा है इधर बाबा और गुली अभी भी शौन को ही डून रहे है यह अचानक रोकेट से रेड लाइट क्यों जलने लगी गुली कहता है कि बाबा यह कैसी लाइट है कहीं इसका पेट्रोल तो खतम नहीं होने वाला है ना बाबा कहता है कि नहीं गुली यह रोकेट दूसरे वाले से जुड़ा है लगता है उसको किसी ने तोड़ दिया है हम उस रॉकेट तक जा सकते हैं ये लोग बस सहीं समय पे रॉट तक पहुंच जाएं और ना पता नहीं जेसन रॉट का क्या करेगा रॉट तो पेड़ पे लगता हुआ है जेसन कहता है कि ऐसे डरे क्यों हो डम है तो नीचे आओ मगर रॉट का प्लैन कुछ और ही था इसने जेसन के हाथ को फ्रीज कर दिया ताकि अपना चाकू इस्तमाल ना कर पाए मगर फिर भी इसने रॉट को मार के फेड दिया है और अब ये रॉट को देख के हस रहा है ये अपने हाथ के बर्फ को पिगलाने लगा ताकि रॉट को चाकू से मार सके रॉट लड़ने के लिए दुबारा खड़ा हो गया इधर शोर शराबे से बुल्ली भी गुफा से बाहर निकलाया और अपने सामने ही जेसन को देखके धबरा गया है उपर से तो गुल्ली और बाबा भी आ गए और शोन को घायल देखते ये लोग फॉरहन इसके पास आ गए बाबा शोन को ठीक कर रहे हैं और गुल्ली बुली रॉड ने मिलके जेसन को घेज लिया है जेसन ने बुल्ली पे शाकू दे मारा शोन अब ठीक हो चुका है और अब ये बस गहरी नींद में है अब बाबा जेसन के पास आने लगे बाबा कहते हैं कि जेसन तुमने शोन पे हमला करके अच्छा नहीं किया है इसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी बाबा इसे फ्रीज कर दिया और बाबा के मुश्के से इसके शुकड़े शुकड़े हो गए दोस्तों आप कोई वीडियो कैसे लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप कोई वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें